Hi everyone, welcome back to Mister Smart Technical. अगर आपका अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है और आप चाहते हैं कि हम एक एफडी करके उस एफडी के बेस पे credit card ले लेते हैं तो कैसे ले सकते हैं, कंप्लीट इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही में अगर आपने already FD against credit card ले रखा था बट आपने उस FD Against Credit Card को क्लोज करवा दिया और आप चाहते हैं कि High Amount का एफडी करके और उसके अगेंस्ट credit card ले ले तो कैसे ले सकते हैं, तो एक ही वीडियो में आपके दोनों आंसर यहाँ पे मिल जाएंगे। तो कंप्लीट इस वीडियो में देखेंगे, लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक जरूर से देखना। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को जरूर से लाइक करना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कंप्लीट प्रोसेस हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो गाइज, अगर आपका आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट है और आप चाहते हैं कि हम उस अकाउंट में एक एफडी कर ले और उस एफडी के बेस पे हमें credit card भी अप्लाई कर ले, तो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही में बहुत सारे यूजर्स ऐसे हैं जिन्होंने ऑलरेडी एफडी के अगेंस्ट credit card ले रखा है बट किसी भी रीजन की वजह से या तो उन्होंने अपना एफडी कार्ड बंद करवा दिया, एफडी क्लोज करवा लिया, तो वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार आप नया एफडी करके कार्ड ले सकते हैं। बट बहुत सारे यूजर्स अब भी ऐसे हैं जिन्होंने कम अमाउंट का एफडी कर रखा था और वो चाहते हैं कि हम ज़्यादा अमाउंट का एफडी करके credit card लेना चाहते हैं। तो अगर आप उस उस पहले वाले अकाउंट को भी चालू रखना चाहते हैं, credit card को भी चालू रखना चाहते हैं, तो आप ब्रांच विजिट कर सकते हैं, वहां पे आपको नया एफडी करके और उसके बेस पे credit card मिल जाएगा। बट अगर आप ऑनलाइन प्रोसेस करना चाहते हो, घर बैठे करना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, अपना जो पहले वाला credit card है जो आपने एफडी के अगेंस्ट ले रखा था उसको बंद करवाना पड़ेगा। उसके बाद आपको अपना फिक्स्ड डिपॉजिट ब्रेक करवाना होगा जो कि आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो अगर आपको जानना है कि कैसे हम घर बैठे अपना जो FD Against Credit Card है उसे क्लोज करवा सकते हैं और जो एफडी है उसे कैसे ब्रेक करवा सकते हैं, अकाउंट में कब तक आता है, कोई पेनल्टी चार्ज भी लगेगा, तो कंप्लीट मैंने एक वीडियो बना के बता दिया है, तो आप पहले वो वीडियो देख सकते हो, घर बैठे सारा प्रोसेस कर सकते हो और आपका एफडी कार्ड भी बंद हो जाएगा और एफडी भी क्लोज होकर आपके अकाउंट में आ जाएगी। उसके बाद आप एक नया अमाउंट का एफडी करके और उसके बेस पे credit card apply कर सकते हो। तो अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपका एक आईसीआईसीआई में सेविंग अकाउंट है और आप नया एफडी करके उसके बेस पे credit card apply करना चाहते हो तो आप आगे का वीडियो देख सकते हो।
सो गाइज, मैंने यहाँ पे imobile app को ओपन कर लिया। अगर आपने अभी तक imobile app को रजिस्टर नहीं किया है, नहीं पता है कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के बता रखा है कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आप imobile app को एक्सेस कर सकते हो। वीडियो देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और ऊपर आई बटन मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे में इकसठ हज़ार रुपये पड़े हैं, जिसका मेरे को एफ डी करके credit card apply कर लेना है। पहले वाला कार्ड मैंने ऑलरेडी बंद करा दिया है, आपको जो पहले का FD Against Credit Card है उसे क्लोज कराना होगा, तभी आप ऐप से दूसरा कार्ड अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने कार्ड भी क्लोज करा दिया और जो एफडी है उसे भी ब्रेक कर लिया ताकि वो पैसे मेरे अकाउंट में आ गए और उन्हीं को कुछ यहाँ पे अमाउंट ऐड करके मैंने नया यहाँ पे कार्ड अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको ओपन एफडी एक्स्ट्रा का बीच में ऑप्शन मिलता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और आप जैसे पहले वाला एफडी कार्ड क्लोज नहीं कराते हो एफडी यहाँ पे शो करता है तो आप ओपन एफडी एक्स्ट्रा पे क्लिक करोगे तो अंदर में आपको एफडी कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलेगा। आप देख सकते हो इस प्रकार का इंटरफेस आपको ओपन एफडी एक्स्ट्रा पे क्लिक करना है तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस होगा। बीच में ऑप्शन देख सकते हो एफडी कार्ड का। जैसा कि मैंने आपको बताया अगर एफडी ऑलरेडी होगी जो कि credit card होगा एफडी के अगेंस्ट, तब आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। अदरवाइज ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको अमाउंट इंटर करना है, मिनिमम दस हज़ार रुपये का अमाउंट आपको इंटर करना है। दस हज़ार रुपये से ज़्यादा का आप एफडी करके credit card ले सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे पूरा इकसठ हज़ार का करके दिखा देता हूँ, जिससे मेरे को पचास हज़ार प्लस की लिमिट का कार्ड मिल जाएगा, ताकि अदर कोई कार्ड भी हम कार्ड टू कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इकसठ हज़ार का करना है तो इकसठ इकसठ हज़ार यहाँ पे इंटर कर लिए हैं। फिर नीचे यहाँ पे लॉन्ग टर्म का ऑप्शन है, इसे सिलेक्ट रहने देते हैं। यहाँ पे इंटरेस्ट देख सकते हो आप, अगर यहाँ पे इंटरेस्ट आपको मेच्योरिटी पे चाहिए तो इस पर क्लिक रहने देते हो, या फिर मंथली या फिर क्वार्टरली जो भी चाहिए आप उस पर क्लिक कर सकते हो। कार्ड कौन सा चाहिए आपको सिलेक्ट कर लेना है, मेरे को यही चाहिए क्योंकि लाइफ टाइम फ्री है। तो इस पर क्लिक करके नीचे टिक करते हैं, प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। अब आप देख सकते हो इकसठ हज़ार का एफडी करते हैं तो चौवन हज़ार नौ सौ का हमें यहाँ पे लिमिट मिलता है। ज्वाइनिंग फीस फ्री है, एनुअल फीस फ्री है, तो पूरा यहाँ पे लाइफ टाइम फ्री कार्ड है। नीचे मेरा नाम देख सकते हो, नीचे यहाँ मोबाइल नंबर है, पैन कार्ड नंबर है, फिर माता का नाम यहाँ पे दिखा रखा है और जो ईमेल आईडी है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो और मेरा एड्रेस यहाँ पे है। तो सिंपल यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करते हैं, सेम आपको भी ऐसा ही कुछ करना है। फिर यहाँ पे ये है तो इसे यस पे रहने देना है। फिर यहाँ पे एक्सेप्ट एंड जनरेट कार्ड पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज ओपन होगा आपका, एफडी यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और जो आपका कार्ड है वो आपको यहीं पे दिखा देगा। तो आपको यहाँ पे कार्ड दिखाएगा बट तुरंत ही आपके imobile app में भी नहीं दिखाएगा और एफडी भी तुरंत ही imobile app में नहीं दिखाएगी। इस प्रकार आप भी एफडी करके और उसके अगेंस्ट credit card ले सकते हो और समथिंग चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद ये imobile app में शो कर जाती है और 60 मिनट के बाद आपकी इंटरनेट बैंकिंग में शो कर। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, कहीं आप सोचो कि हमारे पैसे भी कट गए और एफडी भी नहीं शो हो रही, कोई credit card भी नहीं शो हो रहा। मेरा कार्ड जब भी डिलीवर्ड होगा तो आपको चैनल पर videos मिल जाएगा।
सो गाइज मैंने आपको बता दिया, अगर आपका icici bank में अकाउंट है तो आप एफडी करके उसके बेस पे credit card कैसे ले सकते हो। साथ ही में अगर आपने already FD against credit card ले रखा था तो उसे आप क्लोज करा के नया FD against credit card कैसे ले सकते हो नए अमाउंट की एफडी करके। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को जरूर से लाइक करना। साथ ही में अगर आप एक credit card यूजर हो, अभी तक आप क्रेड ऐप को यूज़ नहीं करते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, वहाँ से इंस्टॉल करके अपना credit card ऐड करके फर्स्ट सौ रुपये का पेमेंट करते हो तो आपको दो सौ पचास रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। तो आप ट्राई कर सकते हो। क्रेड ऐप एकदम ट्रस्टेड एप्लीकेशन है जिसमें आप अपने सारे credit card को मैनेज कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए मैंने ऑलरेडी बहुत सारे videos अपलोड कर रखे हैं, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से वीडियो चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको कुछ पूछना है कमेंट कर सकते हो। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ में बेल आइकन को पे प्रेस कर लेना ताकि ऐसे ही वीडियो आपको देखने को मिलते रहें। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।